हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल आसान राफो यू उसकी सबी इच्छाएं महादेव अवश की पूरी करते हैं आये जान लेते हैं सावन का तीसरा सोंबार पांच अगस्त को है इस दिन अशलेशा नक्षत्र और वर्यान योग रहेगा दोस्तो यह दिन ब्रत उपास सिव भूजन अभिशेक और रुद्राभिशेक के लिए अत्यनती ही सुभ है अब जान लेते हैं सावन तीसरा सोंबार सुभ मुरत क्या रहेंगे दोस्तो शुष्टि की उत्पति के अधिपति स्वयम भगवान शिव हैं शिव अनादी तथा शुष्टि परिकरिया के आदिसरोध हैं शिव का अर्थ कल्याण कारी माना गया है दोस्तो धारमिक मानताओं के आनुस्दाण महादेग को प्रसंद करना बहुती आसान है महादेव को प्रसंद करने के लिए सावन सोंबार की पूजा उत्तम होती है दोस्तो सावन के सोंबार पर विशेश कर शिवलिंग की पूजा होती है और उस पर जल तथा बेल पत्र अरपित किया जाता है दोस्तो इस दिन विशेज इच्छा पूर्थी उपाई के लिए महादेव का जलाविशे करने के बाद एक जोड़ा लॉंग और एक कपूर शिवलिंग के आगे समर्पित करें और नमश शिवाय मंत्र का जाब करें दोस्तो महादेव से अपनी इच्छा पूर्थी की कामना करें अब लॉंग और कपूर को सिवलिंग से सपर्स कराकर एक दिपक जलाएं और उस दिपक में लॉंग और कपूर को प्रजुरित करें दोस्तो इस उपाई को बहुती सक्तिशाली माना जाता है हर हर महादेव दोस्तों आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को जादा से जादा लाइक शेयर करें और इसी तरही की वीडियो के लिए हमारे चैनल को अभी सस्क्राइब कर बेल आइकल को भी प्रेस करें ताकि आगे आने वाली की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें